हेलो एवरीवन, मैं अरविंद Genuine Classes में आपका स्वागत करता हूं। राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड कक्षा 10वीं 12वीं की जो एग्जाम है वो 6 मई से स्टार्ट होंगी और अभी आपके पास जो समय बचा हुआ है लगभग 50 दिन के आसपास आपके पास समय बचा हुआ है। तो लास्ट 50 डेज में आप कैसे तैयारी करें, क्या आपकी रणनीति होनी चाहिए, इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं और एंड तक आपको वीडियो को देखना है, क्योंकि अगर आप एंड तक वीडियो को देखेंगे तो आपको काफ़ी सारी जानकारी मिलेगी, काफ़ी सारी बातें बताने वाला हूं आप कैसे सभी सब्जेक्ट को प्रॉपर तरीके से पढ़ें। काफ़ी ऐसे बच्चे होंगे जिन्होंने अभी तक सिलेबस को कंप्लीट नहीं किया है, वो अपने सिलेबस को कैसे कंप्लीट करें, सभी सब्जेक्ट को कैसे बराबर लेके चलें और इसके अलावा *revision* और प्रैक्टिस कैसे करें। तो लास्ट फिफ्टी डेज में आप क्या क्या कर सकते हैं, कैसे आप टॉप 90-95% बना सकते हैं, इस वीडियो में सारी चीज़ें बताऊंगा, तो एंड तक देखना है। और जिसने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया गाइस, वो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। Class 10th Science सब्जेक्ट का मैं यहाँ पर एक एग्जांपल लेने वाला हूं, इसमें बताऊंगा लास्ट 50 दिन में आप कैसे तैयारी करें। इसी रणनीति को आप और सब्जेक्ट में फॉलो कर सकते हैं। आप एसएसटी में, संस्कृत में, English में, हिंदी में, गणित में इस रणनीति को अप्लाई कर सकते हैं जो मैं आपको बताने वाला हूं। इसके अलावा अगर आप 12th के हैं तो 12th में आप Science स्ट्रीम के होंगे, आर्ट्स स्ट्रीम के होंगे, कॉमर्स स्ट्रीम के होंगे, तो आप अपनी सब्जेक्ट के हिसाब से इसको डाल सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पर बताता हूँ आपको कि आप टुकड़ों में तोड़ लो इसको। ये Science है, Science को मैंने तीन भागों में तोड़ लिया, Physics, Chemistry, Biology. अगर आपको एसएसटी पढ़नी है तो उसको भी आप तीन भागों में तोड़ सकते हैं, हिस्ट्री, पॉलिटिकल, ज्योग्राफी, मानचित्र वगैरह, उन सब में तोड़ के आप सेट कर ले कि आपकी पॉलिटिकल Science इतने नंबर की है, हिस्ट्री इतने नंबर की है, ज्योग्राफी इतने नंबर की है, उसी हिसाब से अपनी तैयारी में जुट जाए। तो यहां पर आपको बताना चाहूंगा Physics जो है मात्र दो चैप्टर आपके 60% सिलेबस में है, चैप्टर नंबर 9 और चैप्टर नंबर 11। ये टोटल आपके 15 मार्क्स के आने वाले हैं। देखो भाई, चैप्टर नंबर 9 और 11 जो है इसमें से न्यूमेरिकल ही पूछे जाएंगे, तो न्यूमेरिकल की तैयारी करें बहुत ज्यादा। बाकी मैंने वीडियो बना रखी है एक न्यूमेरिकल पे और दो तीन वीडियो और बना दूंगा एग्जाम से पहले, तो आप बिल्कुल तैयारी करते रहें। 15 नंबर आपके यहां से पक्के हो जाएंगे। Chemistry में भी ज्यादा चैप्टर नहीं है, मात्र दो चैप्टर है और दोनों चैप्टर सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। चैप्टर नंबर 5 जो है आपका वो डेली लाइफ ऑफ Chemistry है, चैप्टर नंबर 6 आपका केमिकल रिएक्शन है। बहुत इजी चैप्टर है, दोनों बहुत आसान है, थ्योरी है ज्यादातर, ज्यादा टिपिकल नहीं है। तो ये 16 नंबर, तो 16 नंबर की आपकी Chemistry है और 15 नंबर की आपकी Physics है, यानी 31 नंबर आपके Chemistry Physics के हैं। तो 80 में से अगर आपको 31 नंबर पक्के करने हैं तो आप Chemistry Physics के 4 चैप्टर पक्के कर लो। नेक्स्ट है Biology. Biology में बचे हुए सिलेबस पूरा Biology का ही है। अगर मैं बात करूं, मैंने इसको दो भागों में बांट दिया, चैप्टर नंबर 3 और 4। चैप्टर नंबर 3 और 4 ये आपके 7 नंबर के हैं। सभी हिंदी माध्यम छात्रों के लिए खुशखबरी, Doubtnut पर चल रहा है एक Bawal Offer. चाहे 9वीं 10वीं का पूरा कोर्स सभी सब्जेक्ट के साथ दिया जा रहा है 30,000 रुपये में नहीं बल्कि सिर्फ 3,000 रुपये में।
और कक्षा ग्यारहवीं बारहवीं का पूरा पचास हज़ार रुपये वाला कोर्स दिया जा रहा है सिर्फ पाँच हज़ार रुपये में। इस कोर्स में Daily Video Classes, रोजाना Homework, Doubts के समाधान, Teacher Notes, पिछले सालों के पेपर, Quiz और अंत में पूरे कोर्स की *revision* भी। इस कोर्स का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। और एक मजे की बात, इस लिंक पर जाकर आप GENUINE Coupon Code लगाते हैं तो पाँच सौ रुपये की और छूट पा सकते हैं। तो देरी किस बात की बच्चों, अभी जाओ और ये कोर्स खरीदो और इस Bawal Offer का फ़ायदा उठाओ। और ये दोनों चैप्टर ऐसे हैं, चैप्टर नंबर थ्री आपका जेनेटिक्स है, अनुवांशिकी, चैप्टर नंबर फोर आपका ब्लड ग्रुप और इम्यूनिटी सिस्टम है, यानी प्रतिरक्षा और रक्त समूह है, तो ये सात नंबर के। चैप्टर नंबर थ्री आपका हो जाएगा करीब, ये आपका शायद, अ, चार नंबर का है और ये आपका तीन नंबर का है। टोटल सात नंबर का आपका ये मटेरियल है। और ये आपके जो, अ, मल्टीपल चॉइस वन लाइनर जो क्वेश्चन आने वाले हैं, फिलिंग द ब्लैंक्स जो आने वाले हैं, वो इन्हीं चैप्टर में से आएंगे। तो इनको इस तरीके से तैयार करें। इनके जैसे मैं एक एग्जाम्पल देना चाहूँगा आपको एक क्वेश्चन का, जैसे आपसे पूछे कि जीन शब्द किसने दिया और कब दिया, तो जीन शब्द जॉनसन ने दिया, उन्नीस सौ पाँच में दिया। जेनेटिक शब्द किसने दिया, तो जब डब्ल्यू बेटसन ने दिया। ऐसे शॉर्ट क्वेश्चन, शॉर्ट नोट्स बनाओ, वन लाइनर नोट्स बनाओ आप, बहुत आसान। बाकी मैं बता दूंगा साठ क्वेश्चन पे मैंने वीडियो बनाई हुई है, उन साठ क्वेश्चन के दो वीडियो जाके देख लो आप, वहां से कवर हो जाएंगे सारे क्वेश्चन। तो चैप्टर नंबर फर्स्ट जो है आपका यहाँ पर, ये करीब पाँच नंबर का है और इस बहुत ईजी है, बहुत आसान है। इसमें विटामिन है, प्रोटीन है, कार्बोहाइड्रेट, ये कुछ आपके पोषक तत्व वगैरह हैं, इन, इन्हीं के बारे में पढ़ना है, इनसे होने वाली बीमारियां पढ़नी है, तो बहुत ईजी है। चैप्टर नंबर टू की बात करूं तो इसमें आपका एक चित्र आएगा, एक चित्र आएगा, एक डायग्राम आएगा। हमेशा इस चैप्टर में से डायग्राम पूछा जाता है क्योंकि चैप्टर है ह्यूमन सिस्टम और ह्यूमन सिस्टम में से एक डायग्राम आएगा ही आएगा। तो जितने भी डायग्राम हैं वो आप पढ़ लें। मैं एक डायग्राम पर पर्टिकुलर एक वीडियो बना दूंगा, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो होगी वो, तो इसमें से एक डायग्राम आएगा, तो डायग्राम की प्रैक्टिस करें। चैप्टर नंबर ट्वेल्व बहुत आसान है आपका, अ, मानव संसाधन वाला, वो मतलब कि प्राकृतिक संसाधन वाला। चैप्टर नंबर फोर्टीन जो आपका है ये भी बहुत आसान है कि पौध पादपों का या जंतुओं का आर्थिक महत्व, बहुत आसान चैप्टर है। चैप्टर नंबर उन्नीस बायोडाइवर्सिटी, ये भी बहुत आसान है। अठारह प्रमुख वैज्ञानिक वाला बहुत इजी है ये, कि इंडिया के प्रमुख साइंटिस्ट कौन-कौन से हुए हैं, उनकी उपलब्धियां क्या हैं। और चैप्टर नंबर पंद्रह जो है पृथ्वी की संरचना, ये टोटल आपका बयालीस मार्क्स का यहाँ पर कंप्लीट जो है सिलेबस है, तो ये आपको कवर करना है। और थ्योरेटिकल है बहुत, बस आपको क्वेश्चन आंसर याद करने हैं इसके, और ज़्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है, जो लिखा हुआ है वो आपको पढ़ना है, तो ज़्यादा चीज़ें आपको पढ़नी नहीं है। क्वेश्चंस आप आपके डैश वर्क आ गई होंगी, पासबुक होगी, उसमें से जितने भी क्वेश्चन दे रखे हैं उन क्वेश्चन को आप घोट लें, आराम से आपको इसमें से बयालीस नंबर मिल जाएंगे। बचे हुए सात नंबर आप कैसे तैयार करोगे मैंने बता दिया है। तो टोटल अस्सी नंबर का फॉर्मेट इस हिसाब से। तो अब आपको लग रहा है मैं, मैं प्राप्त कर सकता हूं, मैं ला सकता हूं अस्सी में से अस्सी, क्योंकि मैंने चीज़ों को तोड़ लिया है। तो यहां पर आधी टेंशन आपके जब भी खत्म हो जाएगी। एक तो मोटी किताब है, एक उसी मोटी किताब की तीन किताबें हैं, तो आपको लगता है तीन किताबें मैं पढ़ लूंगा क्योंकि छोटी छोटी है, बट अगर आपने एक ही मोटी किताब देख ली तो आपका दिमाग खराब हो जाता है। उसी प्रकार से अगर आपको लग रहा है कि मेरे तेरह चैप्टर हैं, बट आप तेरह चैप्टर को ऐसे तोड़ लोगे तो आपको आसान हो जाएगा समझना भी और *revision* करना भी। तो *revision* करने का मतलब यही होता है कि जो आपने पढ़ा है उसको बेस्ट तरीके से याद किया जाए। जितना याद होगा उतना ही अच्छा लिख पाओगे। ये बहुत ज़रूरी है आप सभी के लिए। तो हो सके तो टेस्ट, अगर आप टेस्ट दे रहे हो तो जितने टेस्ट दे सकते हो आपकी स्कूल में, आपकी कोचिंग में आप टेस्ट दो। अगर आप कहीं ऑनलाइन पढ़ रहे हो तो ऑनलाइन टेस्ट दो, और जितना लिख लिख के आप *revision* कर सकते हो चीज़ों को उतना लिख लिख के *revision* करें। ये तो Science की बात हुई। अब जैसे अगर आप एसएसटी पढ़ रहे हो तो एसएसटी में उसी हिसाब से आप बांट लेना कि हिस्ट्री, पॉलिटिकल, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स या मैप वगैरह वो हो जाएगा। अगर आप हिंदी पढ़ रहे हो तो हिंदी में व्याकरण होगी, गद्य पद्य होगा, मतलब आपके उसमें ऐसे राइटिंग वगैरह भी आती हैं, क्वेश्चन आंसर भी आते हैं, आपके व्याकरण भी आती है, संधि, समास, अलंकार, वाक्य, वाच्य, ये सारी चीज़ें आती हैं। English में भी सेम ऐसे होगा, आपका ग्रामर पोर्शन होगा, राइटिंग पोर्शन होगा, पैराग्राफ होंगे, इसके अलावा आपके क्वेश्चन आंसर्स होंगे बुक्स के। तो उनको टुकड़ों में बांट लो, उसी हिसाब से आप तैयारी करो, क्योंकि आपका जो एग्जाम का फॉर्मेट बना है, जो ब्लूप्रिंट है ना आपका एग्जाम का, वो बहुत शानदार है। ब्लूप्रिंट पर आखिरी में चर्चा करूंगा वीडियो के एंड में। और वहीं मैं बात करूं और सब, जैसे मैथमेटिक्स है तो मैथमेटिक्स में आपकी एलजेब्रा हो गई है, ज्योमेट्री हो गई है, आपकी इसके अलावा ट्रिग्नोमेट्री हो गई है। आप ऐसे इनको तोड़ लें, बहुलक वाला चैप्टर हो गया है, माध्य वाला हो गया है, इन चीज़ों को आप ऐसी प्रश्नावलियों को जो आपको बहुत टफ लग रही हैं या इजी लग रही हैं, उनको अपने अपने हिसाब से तैयारी करें और सेट करें। और आप पूरा पूरा डेडिकेशन आप *revision* पे लगा दें, प्रैक्टिस पे लगा दें। जितना प्रैक्टिस करेंगे, जितना लिखेंगे, उतना निखार आएगा। फैक्ट बात है, जितना आप कॉपी भरोगे, जितना आप पेन चलाओगे, उतना ही निखार आएगा, उतना ही ज़्यादा नंबर आएंगे। कोई फंडा नहीं होता, ज़्यादा नंबर लाने का कोई फंडा नहीं होता, सिर्फ मेहनत होती है। और मेहनत तभी होगी जब आप समय दोगे, आप ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ाई करोगे, आप पसीने बहाओगे, तब जाके मेहनत होगी और तब जाके आपके नंबर आएंगे। इसके अलावा और सब्जेक्ट में मेहनत करो, क्योंकि एक सब्जेक्ट से परसेंटेज नहीं बनती है, सभी सब्जेक्ट से परसेंटेज बननी है। आप अगर एक में हंड्रेड में से हंड्रेड आ गए तो बाकी में नहीं आए तो कोई मतलब नहीं है। आपको सभी सब्जेक्ट में नाइन्टी प्लस, नाइन्टी फाइव प्लस लाने हैं अगर आपको मेरिट में आना है। तो सभी सब्जेक्ट हमारे लिए बराबर हैं, सभी को बराबर मेहनत करनी है। ऐसे नहीं कि आप एक सब्जेक्ट की दो सब्जेक्ट कर रहे हो, सभी सब्जेक्ट हमारे लिए समान है। तो सभी को समय दो और तैयारियों में जुट जाओ। अब कोई बहाना नहीं है कि कल पढ़ लूँगा, परसों पढ़ लूँगा, या उस तारीख को पढ़ लूँगा, इस तारीख को पढ़ लूँगा, कोई बहाना नहीं है। सिर्फ अपन को पढ़ाई करनी है और अब एग्जाम को फाड़ना है, बिल्कुल टॉप करना है इस बार। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी, वीडियो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। धन्यवाद।